Hello guys, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आपके मन में एक क्वेश्चन आता होगा कि इस lockdown के टाइम में आप अपने कार को कैसे रखें ताकि जब आपका ये lockdown ख़त्म हो तब आपका जो कार है वो सब कुछ सही रहे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आए और जब आप उसे यूज़ करना चाहें इमरजेंसी में तो वो काम करे अच्छे से। और तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप इस lockdown में अपने कार को कैसे रख सकते हैं ताकि उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आए। दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे कार हैं जो कि एक साल से, दो साल से, तीन साल से इसी तरह पड़ा हुआ है, बट फिर भी उसका इंजन हेल्दी है, उसके बैटरी में कोई प्रॉब्लम नहीं आया है। तो आपको कैसे रखना चाहिए अपने कार को ताकि उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आए? तो दोस्तों, जो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो है आपको अपने कार के बैटरी को हेल्दी रखना है। दोस्तों, अगर आपके पास इस तरह का चार्जर है तब तो आपका काम बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है, आप अपने बैटरी को आराम से इसे चार्ज कर सकते हैं। बट सपोज इस तरह का चार्जर आपके पास नहीं है और ये lockdown पता नहीं कितने दिन के लिए चलेगा, तो सपोज आप नहीं परचेज करना चाहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ऐसे भी बिना इस चार्जर के भी अपने कार के बैटरी को चार्ज कर सकते हैं, अपने कार के इंजन को हेल्दी रख सकते हैं, उसके वायरिंग्स को सेव कर सकते हैं, बहुत ही इजी है। तो दोस्तों, जो सबसे इम्पॉर्टेंट हो जाता है और जो सबसे डिफिकल्ट होता है वो होता है अपने कार के बैटरी को हेल्दी रखना। ये जो कार में बैटरी रहता है आपका लेड एसिड बैटरी, उसका टेंडेंसी रहता है कि वो एवरी मंथ 10 टू 12% खुद से डिस्चार्ज हो जाता है। वो ये लेड एसिड बैटरी का सेल्फ डिस्चार्जिंग रेट होता है और ऐसा नहीं कि वो बैटरी का कोई प्रॉब्लम है, वो उसका नेचर है। तो आपको सबसे इम्पॉर्टेंट जो कि काम करना है वो है अपने बैटरी को ड्रेन होने से बचाना। तो आप एवरी वीक अपने कार को 15 टू 20 मिनट्स रन कीजिए और लास्ट का जो 3-4 मिनट रहेगा उस समय थोड़ा सा आइडलिंग को आपको बढ़ा देना है, थोड़ा सा आपको स्पीड को बढ़ा देना है, तो आपका बैटरी चार्ज रहेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। प्लस आपका इंजन भी थोड़ा सा वार्म अप हो जाएगा। और कभी ये मत सोचिएगा कि इंजन पड़ा पड़ा सड़ जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपका इंजन 6 महीना 1 साल अगर इसी तरह रहेगा तो ऐसा नहीं है कि उसमें प्रॉब्लम आ जाएगा, वो काम करना बंद कर देगा, ऐसा कुछ नहीं है। प्रॉब्लम क्या होता है, जब चूहा कोई वायरिंग ये सब कट कर देता है, सेंसर का वायरिंग कट कर देता है, तब प्रॉब्लम आता है। बट इंजन हेल्दी रहता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चूहा का उपाय मैं बाद में बताऊंगा लास्ट में। अभी हम लोग इस कार को स्टार्ट करते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि ये कितने दिन से इसी तरह पड़ा हुआ है। अराउंड ये वन ईयर से ऐसे ही पड़ा हुआ है और आपको लगेगा कि ये इंजन स्टार्ट होगा कि नहीं होगा, बट ये आराम से स्टार्ट होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये देखिए इसका इंजन यहाँ पे है पूरा डर्टी, और यहाँ पे देखिए घास वास उगा हुआ है इसके अंदर। तो ऐसा नहीं है कि इसमें कोई प्रॉब्लम आएगा। मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। ये देखिए यहाँ भी घास निकल गया है। तो आपको अपने इंजन को every week 15 to 20 minutes start करना है और इस बैटरी को कभी भी आपको डिस्चार्ज नहीं होने देना है। ये जो लेड एसिड बैटरी एक बार डिस्चार्ज हो जाता है तो इसका लाइफ अफेक्टेड हो जाता है, इसका लाइफ स्पैन कम हो जाता है। तो हमेशा इसको आप चार्ज रखिए। तो आइए इसे स्टार्ट करते हैं। तो इसको आप 15 से 20 मिनट के लिए आइडलिंग पे छोड़ दीजिए। और लास्ट के 3 से 4 मिनट इसके आइडलिंग को आप थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। ये देखिए मैं थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ, ये देखिए आपको आवाज़ में डिफरेंस पता चल रहा होगा। ये देखिए इसके आइडलिंग को आप थोड़ा सा बढ़ा दीजिए तो बैटरी और अच्छे से चार्ज हो जाएगा। आप अगले एक वीक के लिए निश्चिंत हो जाइएगा। ज़्यादा हाई आरपीएम पे आपको नहीं ले जाना है, आपको थोड़ा सा इसका आइडलिंग को बढ़ा देना है तो आपका बैटरी अच्छे से चार्ज हो जाएगा। तो 15 से 20 मिनट चलाने के बाद आप इसको ऑफ कर दीजिए। तो मैंने इसे 20 मिनट रन कर दिया है और ऐसा नहीं है कि 15 से 20 मिनट आप अगर रन करेंगे तो आपका बहुत ज़्यादा पेट्रोल या डीजल वेस्ट हो जाएगा। आपके कार के हेल्दी वर्किंग के लिए ये ज़रूरी है, आप इसे रन कर लीजिए एवरी वीक।
और इससे एक और फ़ायदा ये होता है, एक्चुअली ये कार अभी मुझे यूज़ नहीं करना है बहुत दिन तक, बट फिर भी मैं इसे बीच-बीच में इसलिए स्टार्ट करता हूँ, इसके बैटरी को मैंने इसलिए नहीं हटाया है, जो प्लॉट है इसमें बहुत ज़्यादा चूहा है। अगर मैं इसे वीकली स्टार्ट नहीं करूँगा तो इसका जितना वायरिंग है सबको चूहा काट करके स्पॉइल कर देगा। तो इसीलिए अगर आप स्टार्ट करते हैं वीकली तो कोई चूहा ये सब घुसा रहता है तो वो वाइब्रेशन से बाहर निकल के चला जाता है। और चूहा के लिए इतना काफ़ी नहीं है, और भी आपको कुछ करना पड़ता है, मैं बताता हूँ आगे। तो एक बार आप वीक में ज़रूर इसे स्टार्ट कर लीजिए। उसके बाद एक और बड़ा टेंशन होता है, वो टेंशन होता है टायर्स का। तो मैंने बहुत सारे चैनल्स पे मैंने देखा है, तो उन लोगों का कहना है कि एवरी वीक आपको व्हीकल को आगे पीछे करना चाहिए, अगर आप नहीं करेंगे तो आपका ये जो टायर है फ्लैट हो जाएगा। दोस्तों इतना जल्दी आपका टायर फ्लैट नहीं होता है, इसमें फ्लैट स्पॉट नहीं आता है। आ, मैंने बहुत सारे कार्स ऐसे देखे हैं जिसमें मतलब एक साल से इसी तरह खड़ी थी, फिर भी उसमें फ्लैट स्पॉट नहीं आया टायर्स में, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, आप एक प्रॉपर एयर प्रेशर मेंटेन करके रखिए अपने टायर्स में। और मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि हर एक एक महीना या दो महीना, अब मैं कह नहीं सकता हूँ कि ये lockdown कब तक चलेगा, तो इसलिए मैं एक बड़ा आपको टाइम पीरियड बता रहा हूँ। एवरी वन मंथ या टू मंथ में आप इसे थोड़ा सा आगे पीछे कर लीजिए, थोड़ा सा इसे ड्राइव कर लीजिए। और ऐसा नहीं है कि आप तीन महीना, चार महीना, छः महीना अपने कार को ऐसे ही एक जगह पार्क करके रखेंगे तो उसमें फ्लैट स्पॉट आ जाएगा, इतना जल्दी नहीं आता है। अगर आप प्रॉपर टायर प्रेशर मेंटेन करके रखेंगे तो कोई उसमें फ्लैट स्पॉट नहीं आने वाला है। और फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि एवरी वन मंथ टू मंथ में आप थोड़ा सा उसे आगे पीछे कर लीजिए, या हो सके तो कहीं आप थोड़ा सा ड्राइव कर लीजिए लोकल रोड में, तो बेटर रहेगा। बट इतना जल्दी आपको इसके लिए टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है कि आपका टायर फ्लैट स्पॉट उसमें डेवलप हो जाएगा और जब आप उसे चलाएंगे तो उसमें से अनबैलेंस का साउंड आएगा, फ्लैट स्पॉट का साउंड आएगा। वो होता है बहुत दिन तक अगर रखा रह जाता है, तीन साल, चार साल, पाँच साल, तो वो डेफिनेटली आ जाएगा। बट सिक्स मंथ वन ईयर में इतना जल्दी नहीं आता है। टायर आप मेंटेन करके रखिए, प्रॉपर प्रेशर, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और एक पॉइंट जो कि आपको हमेशा याद रखना है, कभी भी नहीं भूलना है, अगर आप भूल से भी ये मिस्टेक करेंगे तो आप पछताएंगे। कभी भी अगर एक लंबे टाइम के लिए आप अपने कार को पार्क कर रहे हैं तो कभी भी उसमें hand brake आप मत अप्लाई कीजिएगा, नहीं तो अगर आपका ड्रम ब्रेक है और कभी-कभी डिस्क ब्रेक में भी आपका ब्रेक व्हील्स में सीज कर जाता है, आपका व्हील ही नहीं रोटेट करेगा, आप hand brake हटा भी देंगे तब भी आपका व्हील्स फ्री नहीं होगा। तो एक बात को आप अपने लिए नोट कर लीजिए अभी कि कभी भी आप पार्क करते समय hand brake अप्लाई नहीं करेंगे, या तो आप उसे गियर में डाल दीजिए, या अगर कुछ है तो कुछ छोटा मोटा स्टोन्स आप लगा दीजिए व्हील्स पे अगर इंक्लाइंड सरफेस है। बट कभी भी किसी भी केस में hand brake पार्किंग अगर लंबे टाइम के लिए कर रहे हैं तो कभी मत लगाइएगा। मैंने एक वीडियो भी उस पर बनाया था, एक कार था उसका ब्रेक सीज कर गया था, तो कैसे उसे रिलीज़ करना है। अगर आपके साथ ये चीज़ हो चुका है तो घबराने की कोई बात नहीं है, थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है बट आप उसको रिलीज कर सकते हैं। तो वो भी वीडियो मेरे चैनल पे है, आप उसको जाके देख सकते हैं अगर सीज़ कर गया है तो। बट अगर इस टेंशन से आप बचना चाहते हैं तो कभी भी इस lockdown के टाइम में आप hand brake अप्लाई करके अपने कार को एक लंबे टाइम के लिए कभी पार्क मत कीजिएगा।
जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको ध्यान देना है वो है कि अगर पॉसिबल हो तो अपने कार को ओपन स्काई के नीचे पार्क मत कीजिए। अगर आप ओपन स्काई के नीचे पार्क करते हैं तो बारिश और धूप स्पॉइल करने लगता है, रस्टिंग स्टार्ट हो जाता है। तो जब भी आप पार्क कीजिए, ये देखिए ये जो कार है ये अराउंड वन ईयर से इसी तरह पड़ा हुआ है, बट ऊपर में यहाँ पे शेड है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता है, अभी भी हेल्दी है ये। उसी तरह ये भी मोर देन सिक्स मंथ से ऐसे ही है। तो आपको हमेशा ध्यान देना है कि ओपन स्काई के नीचे आप पार्क मत कीजिए, अगर कोई भी अच्छा प्लेस हो वहाँ पे पार्क कर दीजिए।
दोस्तों जो लास्ट पॉइंट है बट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है आपको अपने कार को चूहे से बचाना। ये आपको सुनने में लगता होगा कि चूहे से वो तो आप इंजन स्टार्ट करेंगे तो उसी से वो भाग जाएगा, बट हमेशा ऐसा नहीं होता है। बहुत सारे ऐसे चूहे होते हैं कि कोना में इधर-उधर छुपा रहता है वो, और आप इंजन स्टार्ट भी करेंगे फिर भी वो नहीं भागेगा, या उस समय भाग जाता है और फिर से वो घुस जाता है। तो आपको अपने कार को चूहे से बचाना है। और एक बार चूहा आपके कार में आ गया तो वो आपके seats को स्पॉइल करेगा, उसके बाद आपके कार के वायरिंग को स्पॉइल करेगा, कम्प्लीटली वो स्पॉइल कर देता है। इस कार के अंदर इतना सारा सामान पड़ा हुआ है बट फिर भी इसके अंदर एक भी चूहा नहीं है। अगर चूहा रहता तो सारा ये सामान को स्पॉइल कर देता। एक्चुअली ये मेरा स्टोर, अ, रूम है ये, तो इसमें इतना सामान है बट फिर भी इसके अंदर चूहा नहीं आता है। तो चूहे से बचाने के लिए जो सबसे बेस्ट मुझे लगता है जो मैंने ट्राई किया है वो है आपको नेप्थलीन बॉल्स का यूज़ करना है। इस तरह का अगर आप नेप्थलीन बॉल्स का यूज़ करेंगे, मैं जब भी आता हूँ और मुझे टाइम मिलता है तो मैं दो तीन बॉल्स इसके अंदर डाल देता हूँ। ये देखिए, मैं दो तीन बॉल्स इसके अंदर डाल देता हूँ। तो आप भी इस नेप्थलीन बॉल्स का यूज़ कीजिए। अभी lockdown का टाइम चल रहा है, दो महीना तीन महीना कब तक ये जाएगा कुछ नहीं कहा जा सकता है। तो इसीलिए आप अपने कार को अगर पार्क करते हैं तो अच्छे क्वालिटी का नेप्थलीन बॉल्स ले आइए और कार के अंदर आप डाल दीजिए पाँच छः बॉल्स अच्छे क्वालिटी का, तो उससे चूहा अटैक नहीं करेगा आपके कार को। और ये बेस्ट वे होता है। मैं जितनी बार भी मैंने ट्राई किया है, चूहा से बचा के रखा है कार को। और ये कार का आप देख ही रहे हैं, मतलब ये स्टोर हाउस है और मोर देन वन ईयर से ऐसे ही है, तो चूहा नहीं आया। और मार्केट में बहुत सारे डुप्लीकेट नेप्थलीन बॉल्स होते हैं, तो आपको ओरिजिनल अच्छे क्वालिटी का ही डालना है। अगर आप डुप्लीकेट वाला डालेंगे तो कोई असर ही नहीं होगा। तो इस तरह का आप यूज़ कीजिए। और हाँ, एक स्मेल तो आ जाएगा जब lockdown ख़त्म होगा और आप ड्राइव करेंगे तो स्मेल आएगा नेप्थलीन बॉल्स का, बट उस समय आप थोड़ा सा क्लीनिंग करवा लीजिए, थोड़ा सा धूप में पार करके रखिए अपने कार को, तो वो स्मेल चला जाता है वन वीक के बाद। थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, बट सेफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर एक बार वायर कट कर देता है तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। एक एक वायर को आपको जोड़ना, मतलब पूरा डैशबोर्ड को हटाना है, मैट को हटाना है, बहुत ज़्यादा इरिटेट करता है। और सीट अगर डैमेज हो गया तो सीट भी बहुत कॉस्टली होता है। तो इसलिए प्रोटेक्शन के लिए मजबूरी में आपको नेप्थलीन बॉल्स का यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में यही था। मेन जो आपको टेंशन लेना है वो है आपको अपने बैटरी को डाउन नहीं होने देना है। और दोस्तों मैंने देखा है बहुत लोगों को कि वो जब कार स्टार्ट करते हैं तो वो एसी अपना स्टार्ट करके देखने लगते हैं कि काम कर रहा है कि नहीं, हॉर्न बजा के देखने लगते हैं, हेडलाइट जलाने लगते हैं। तो दोस्तों ये सब काम आप मत कीजिए। अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो अपने बैटरी को चार्ज करने के लिए कर रहे हैं, और अगर आप ये सब चीज़ चलाएंगे तो वो अननेसेसरी डिस्चार्ज होगा, तो जितना चार्ज नहीं होगा उतना वो डिस्चार्ज होगा। और बहुत लोगों को मैंने देखा है कि कार में बहुत सारे एसेसरीज लगा देते हैं और वो एसेसरीज अगर बहुत ज़्यादा है और ठीक से उसका कनेक्शन नहीं है तो वो आपका पैरासाइट करंट लेता है वो, तो आपका वो बहुत जल्दी आपके बैटरी को डिस्चार्ज करते रहता है। तो उस केस में आप क्या कीजिए, जब आप अपने कार को स्टार्ट करके ऑफ कीजिए तो उसका निगेटिव टर्मिनल ही हटा दीजिए, तो वो करंट ही नहीं जाएगा और आपका बैटरी डिस्चार्ज नहीं होगा। आ, क्योंकि अगर आपने म्यूजिक सिस्टम ये वो बहुत कुछ लगा के रखा है तो वो आपका वन वीक टू वीक में वो कम्प्लीटली ड्रेन कर देगा आपके
बैटरी को अगर आपने सही से कनेक्शन नहीं करवाया है तो। तो उसके लिए सॉल्यूशन है कि आप टर्मिनल ही हटा दीजिए, नहीं तो वो कम्प्लीटली ड्रेन कर देगा। तो मेन जो आपको यही ध्यान देना है, आपको अपने बैटरी को ड्रेन होने से बचाना है और अपने वायरिंग को रैट से बचाना है, अपने सीट कवर ये सबको रैट से बचाना है। दो चीज़ आपने कर लिया, आप, आपके कार में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। रहा बात टायर का और इंजन का, तो आप तीन महीना चार महीना अगर lockdown में रहेंगे तो कुछ नहीं होने वाला है। और इंजन सालों साल ऐसे भी रह जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि उसके अंदर रस्टिंग हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम हो जाएगा। हाँ, आपको रेन वाटर से बचाना है अपने कार को, थोड़ा सा आपको प्रिवेंट करना, नहीं तो रस्टिंग स्टार्ट होता है बहुत दिन तक अगर ऐसे ही पड़ा रहा और लगातार बारिश हो रही है, सनलाइट से भी बचा के रखिए, कलर डिसकलर करता है। तो ये सब बातें आप ध्यान रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और आपका कार हेल्दी रहेगा इस lockdown में। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक किया, अपने दोस्तों में शेयर किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किया ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए लाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। And at last thank you, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।